Hello students, welcome to class desk, I hope आप लोग एके board के exam काफी अच्छे हुए होंगे अब जो आपकी journey में next step है वो है CVT का exam अगर आप एक top university में जाना चाहते हो, एक top college में admission लेना चाहते हो तो CVT का entrance exam आपके लिए काफी important है, तो इस video में मैं आपको इस exam का पूरा पूरा structure बताने वाला हूँ, आप कैसे form fill कर सकते हो जो हमारे हां के previous year के results रहे हैं, वो आप देख सकते हो ताकि आपको एक inspiration मिले और इसके साथ है आपको CVT के तयारी करने कैसे है, उसका भी complete process समझा दूँगा तो बहुत ध्यान से वीडियो देख लेना, my name is स्वारप कुठारे, let's just start तो सबसे पहले आप यह समझो, जो आपका CVT का exam है, उसमें आपके सामने total 3 section है, section 1, section 2 and section 3, जो पहला test है, वो है आपका language test जिसमें आपका भई दो parts है, 1A और 1B, then आपके सामने domain specific test है and then आपका आता है general test, इन सब में क्या क्या चीज़े होंगी, आपको पूरा complete process बताऊंगा and आपको जो exam होगा, वो जो language आप select करोगे, उस language आपका exam conduct होगा जो domain और general test है, वो आपका English and जो आपकी दूसरी selected language होगी, उसमें आपका exam होगा जो exam के duration है, slot 1, slot 2 and slot 3 वो आपको बताया होगा है exam आपका computer based होगा, मतलब आपको system पे पूरा का पूरा paper करना होगा अब अगर हम सबसे पहले language test की बात करें, तो देखो सबसे पहले ये समझो कि different different universities, different colleges का अलग-अलग selection process है, ठीक है लेकिन अगर हम माल लो broad university से माल लो, Delhi university की बात करें तो उनकी requirement है कि आपने language test clear किया हो और उसके साथ जिस भी course में आप apply कर रहे हो, उसके लिए अगर general test चाहिए है domain test चाहिए है, दोनों चाहिए, वो आपने clear करे हो तो language test का pattern क्या है, आपके सामने 50 questions होंगे आपको 40 attempt करने है, total आपको 45 minutes मिलेंगे सही answer करने के plus 5, गलत answer करने के minus 1 अगर आप attempt नहीं करोगे, तो आपको कोई deduction नहीं होगा, 0 marks उसके मिलेंगे अब आपको ये language कहां से select करनी है, आपके सामने 13 languages section 1A में जिसमें आपके English, Tamil, Telugu, Hindi, Marathi, Urdu, Kannan, Malayalam, Bengali, Gujarati, Assamese, Udia, Punjabi देन आपके सामने section 1B है, जिसमें कुछ foreign language भी add हो जाते हैं, अगर आपको ये foreign language का course करना चाहते हो तो वो आप select कर सकते हैं, कुछ और languages भी हाँ पे आप plus minus देख सकते हो तो total, maximum आप 3 languages select कर सकते हो section 1A और section 1B में से आपके exam में होगा क्या, आपके सामने 6 to 8 reading comprehension होंगे जो आपके 400 से 450 words कोंगे, वो आपको solve करने होंगे और उसके अलावा कुछ language based अलाग question आप देख सकते हो, ठीक है तो यह आपका पूरा गुरा language test का process रहेगा then हमारे सामने आता domain specific test यह generally वो वाले subjects होते हैं, जो आपने class 12 पे पड़े होंगे अगर मालो आपको become honors करना है, वहाँ पे आपको requirement है accountancy economics थी हो, वो आप domain subject select करोगे तो total जो हर एक domain subject का test होगा, वो 50 question का test होगा जिसमें से आपको 40 question attempt करने होंगे, time आपके सामने 45 minutes का होगा again marking scheme आपकी same है, अब आपको जो maximum subject select कर सकते हो वो आप 6 subject maximum select कर सकते हो, कुछ paper आपके 60 minutes के होंगे जैसा accountancy, economic, physics, computer science, chemistry, mathematics जहाँ पर थोड़ा सा numerical वाला concept आ जाता है, वहाँ पर आपको कुछ extra time मिलेगा आपके subject का score plus जो आपका language का score होगा, जो आपने पहले वाला test दिया होगा उन दोनों को combine करके आपकी cut off merit list बनेगी अब यहाँ पे third exam है general test, general test जो है, यह काफी सारे courses में accept होगा डेल्ली में city के, जैसे मालों आपको BMS करना है, ठीक है आपको BBA करना है तो general test का आप यूज कर सकते हैं, अगर आपको BMS जैसे courses में admission लेना है तो उसके लिए तो आपको general test देना ही है, इसमें आपका जो paper pattern है 60 questions होगे, जिसमें सापको 50 करने होगे, टोटल आपको 60 minutes मिलेंगे marking scheme आपकी same है, plus 5 और minus 1 की, जो slabber से वो क्या है कुछ questions आप general knowledge and current affairs के देखोगे then आपके सापने mental ability के questions होगे, numerical ability के questions होगे quantitative reasoning होगी, logical and analytical reasoning तो जो आपके topics नहीं होते, blood relation का topic, ranking, direction, sense उसका series completion, then आपके, जो quants के questions होते हैं, उसके बाद static gk, last one year की जो current affairs रही हैं, ये सारी चीज़े आप इस पूरे के पूरे paper pattern में देखोगे, ठीक है, अब अगर हम बात करें, eligibility criteria के है, सर्कौन-कौन बच्चा CVT का exam दे सकता है, तो Indian nationality आपकी होनी चाहिए, आपने भाई, कुछ subject class 12 में पढ़े हो, और उसके बाद, जो भी बच्चा CVT के लिए apply कर रहा है, उसके बाद, जो आपकी university की requirement है, वो आपको वहाँ पर apply कर देनी है, and 12 में जो आपको marks चाहिए, वो 50% minimum चाहिए, अगर आप general category से हो, and 45% अगर आप SCA, STO, ठीक है, अगर हम बात करें, CVT का form filling process क्या है, तो सबसे पहले भाई, आप इसकी website पर जाओगे, cvt.nta.nic.in अभी आपको दिखा भी दूँगा, वहाँ पर आपको apply बटन का option दिख रहा है, वहाँ पर apply पर जैसे click करोगे, एक नया page open हो जाएगा with the list of courses, जो भी प्रोग्राम में आप apply करना चाहते, उसको आप select करोगे and apply कर दोगे, अपने details को fulfill करोगे, filling on personal details, education details, address and exam center, अपनी photograph और signature upload करना है, तो जो photograph का size है, वो 10KB से 100KB के बीच में होना चाहिए, और signature आपको 5 से 20, उसके बाद आपने university of courses select करोगे, यह बहुत जादा important है, क्योंकि एक बाद आपने form भर दिया, उसके बाद आप यहाँ पे changes नहीं कर सकते, तो submit करने से पहले, बहुत किसी senior से, अपने elder brother, sister से, teacher से, इसको review ज़रूर करा लेना, सर मैंने ठीक से भरा है, form की नहीं भरा, यह इसलिए important है, क्योंकि you cannot change the subject or the university after you finalize, ठीक है, और उसके बाद आप अपने form की payment कर दोगे, इसके बाद अगर हम देखे कौन कौन सी top universities है, जिसमें आप admission रे सकते हो, CUT के through, तो 47 central universities है, 34 state universities है, 27 deemed university, and 95 private university, तो जो top universities है, जैसे Delhi university हो गई, यह सारी universities, CUT का entrance exam accept कर रहे हैं, आपको अलड़ी पता है, जो डिव के top colleges है, चाहे वो लेटी शीराम हो, मिरांडा हाउस हो, SRCC हो, हंसराज college हो, यह सारे colleges, जो हैं CUT का score accept करेंगे, इसके अलावा, जो other universities भी हैं, वो भी CUT का score accept कर रहे हैं, relevant information मिलते हैं, आगे जब तक आपका admission नहीं हो जाएगा, यह channel आपकी पूरी की पूरी जर्णी में बहुत जादा contribute करेगा, अब बात करते हैं, क्या आप अपनी तयारी कैसे कर सकते हैं, तो class desk जो है, वो आपको one stop solution प्रोवाइड करता है, जहां पे आप पूरी की पूरी preparation ब 100 percentile, pretty good, very professional teaching, then Sayyad Hussain के English और ECO में again 100 percentile, had a good experience, the quant section had a variety of questions to practice, then Suryans के physical education में 100, thank you to team class desk, great video lecture and test series, completely worth it, उसके बाद अगर आप देखोगे, general test में 99.4 अदयम्या की थे, class desk helped me a lot in preparing for general test, then Sayyam का business studies में 99.36, it was good and lectures were of great help, then Udai Singh के 99.27, Alexander Suni के 98.74, और ऐसे ही results, बहुत सारे बच्चों के आये हैं, जो अपने dream institute, dream university में admission ले चुके हैं, तो अगर वो लोग कर सकते हैं, तो आप भी definitely कर सकते हो, बस आपको मेहनत चाहिए, and आपका एक attitude होना चाहिए, never give up, the difference between an average student and the topper is, that the topper never ever gives up, और इसी लिए, हम आपको एक complete preparation करा रहे ह है हमारे class desk platform से, जिसमें आप CVT के साथ साथ, जो भी other interest exam है class 12 के बाद, जो commerce and management field में required है, उनको आप यहां से crack कर पाओगे, तो हमारे पास कौन कौन से courses है, CVT का सिरफ आप English language का course भी ले सकते हो, CVT का सिरफ general test भी ले सकते हो, CVT का combo ले सकते हो, जिसमें आपका general test English और domain तीनो included है, then CVT का all UG management है, जिसमें आपका CVT भी हो जाएगा, जो आपके other interest exam है, जैसे IPMAT का entrance exam हो गया, symbolizes हो गया, NMAT हो गया, यह सारे के सारे भी cover up हो जाएगे, then अगर आपको सिरफ test series लेंगे है, तो CVT की test series भी available है, and all exams की test series भी available है, इन सब के जो demo lectures है, वो मैंने नीचे description में आपको link दे दिया, वहाँ पर जाओ, देखो, अगर आपको लगता है कि जो हम पढ़ा रहे हैं, वो आपको completely समझ में आ रहा है, तो इस number पे आप WhatsApp कर सकते हो, call कर सकते हो, 880-329-380, यहाँ पर जाके आप admission ले पाओगे, ठीक है, कोई और question है, डाउट है, तो यहाँ पर आ आने वाले जिसमें हम आपके complete preparation भी कराएंगे, so all the very best, thank you so much and take care.